हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Medical Dost और हमारे इस Medical Dost चैनल में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, नए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और जानते हैं उस वीडियो के बारे में सब कुछ। तो वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर कर दें और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Vigora 100 mg tablet के बारे में। हम बताएंगे इस टैबलेट के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, किस तरह से इसको इस्तेमाल करना चाहिए, कौन से लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसकी डोज क्या है, इसमें कौन से कंपोजिशन डाले गए हैं, किस कंपनी द्वारा ये मार्केट में बेचा जाता है, प्राइस क्या होती है, जानेंगे सब कुछ इस वीडियो में। तो उसके लिए आप इस वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहें। साथ ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, Vigora 100 mg tablet कुछ इस तरह के कागज़ के कॉटन बॉक्स में आता है, जिसमें चार गोलियां देखने को मिलती हैं, जिसे बनाती है जर्मन कंपनी, जो कि काफ़ी अच्छी और जानी मानी कंपनी है। Vigora 100 mg tablet के कंपोजिशन पे नज़र डालें तो इसमें sildenafil आपको 100 mg देखने को मिलता है। दोस्तों, Vigora 100 mg tablet काफ़ी फेमस टैबलेट है, जो कि सेक्स पावर को बढ़ाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, ये दो समस्याओं में काफ़ी अच्छा काम करता है, जैसे कि अगर आपको प्री मेच्योर एजुकेशन की समस्या है, यानी कि आपको बार-बार शीघ्र पतन हो जाता है, तो उन कंडीशन में आप इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, शीघ्र पतन में क्या होता है कि आदमी संभोग करना स्टार्ट करता ही है, जैसे उसके औजार से जो है पानी निकल आता है एक दो मिनट में ही, उसे ही प्रीमेच्योर एजुकुलेशन कहते हैं, यानी कि शीघ्र पतन की समस्या। और एक जगह और भी अच्छा काम करता है, जैसे कि जिन लोगों को इरेक्टाइल डिसफंक्शन की शिकायत है, यानी कि लिंग में तनाव की कमी है, तो उन कंडीशन में भी इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। अक्सर दोस्तों, लिंग में तनाव ना आने की वजह से लोग बिस्तर पे प्यार का मज़ा लंबे समय तक नहीं ले पाते, जिसके चलते उनके पार्टनर के बीच आए दिन झगड़ा होता रहता है और बहुत ही कहासुनी होती है, जिससे उनकी शादीशुदा लाइफ जो है ख़त्म हो जाती है, कई बार बर्बाद भी हो जाता है। तो ये जो टैबलेट है शीघ्र पतन और लिंग में तनाव बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है। लेकिन दोस्तों, विगोरा ये 100 mg का टैबलेट है जो मैं रिव्यू कर रहा हूँ। ये आपको तीन तीन तरह के पैक में देखने को मिल जाता है। पहला जो आता है 25 mg का, दूसरा जो आता है पचास एम जी का और तीसरा आता है सौ एम जी का। जो मैं रिव्यू कर रहा हूँ ये सौ एम जी का है। तो ये सारे एम जी में आता है और इसे जो है अगर कोई व्यक्ति इस्तेमाल करना चाहता है तो एक बार अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही इसका इस्तेमाल करें, नहीं तो इसके बहुत ही घातक भी परिणाम हो सकते हैं अगर आप बिना डॉक्टर के परमिशन के बगैर इसका इस्तेमाल करते हैं तो। दोस्तों इसे इस, अगर आप लेना चाहते हैं और सोच रहे हैं कि कितने एमजी से स्टार्ट करें, तो दोस्तों अगर आप पहली बार इसका इस्तेमाल करते हैं, फर्स्ट टाइम इस्तेमाल कर रहे हैं और आपकी उम्र जो है पच्चीस साल से नीचे है या तीस साल से नीचे है, तो आप इसे जो है पच्चीस एम जी से स्टार्ट करें। क्योंकि दोस्तों अगर आप 100 एम जी से तुरंत स्टार्ट कर देंगे तो 25 एम जी बाद में काम नहीं करेगा। 100 एम जी उनके लिए आता है जिनकी उम्र 60 साल 70 साल है और उन उम्र में भी वो मज़े लेना चाहते हैं तो उनके लिए 100 एम जी आता है। लेकिन जिनकी उम्र 25 साल से नीचे है या 30 साल से नीचे है वो लोग लेना चाहते हैं तो 25 एम जी से स्टार्ट करें और जब 25 एम जी कुछ दिन बाद काम ना करे तो वो 50 एम जी ले सकते हैं। इस तरह करके वो 50 या फिर 100 इस तरह करके इस्तेमाल करेंगे तो ये इस टेबलेट को आप लंबे समय तक इस्तेमाल कर पाएंगे और अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों इस डब्बे में जो है चार टेबलेट होती हैं जो कि हार्ट शेप में होती हैं और इसे जो है रेड टेबलेट के नाम से भी मार्केट में ये बिकता है। बहुत से लोग विगोरा कहते हैं, वायग्रा आता है या फिर रेड टेबलेट के नाम से भी ये मार्केट में बिकता है, क्योंकि इसकी टेबलेट जो है रेड कलर की होती हैं। और दोस्तों ये काफ़ी अच्छा है और इससे हंड्रेड परसेंट फ़ायदा मिलता है और लिंग में तनाव लंबे समय तक रहता है, जिससे आप बिस्तर पे लंबे समय तक और भरपूर मज़ा ले पाते हैं और अपने पार्टनर को भी अच्छी तरह से संतुष्ट कर पाते हैं। साथ ही दोस्तों <clears throat> इस टेबलेट टेबलेट के लेने के तरीके की बात करें तो इसे जो है 18 साल से ऊपर के लोग ही इस्तेमाल कर सकते हैं। 18 साल से नीचे के लोग इसका इस्तेमाल हरगिज़ ना करें। इसे जो है दोस्तों संभोग करने के आधे घंटे पहले यानी कि 20 या 30 मिनट पहले आप इस टेबलेट को नॉर्मल पानी से ले लें। और इस टेबलेट को जब भी इस्तेमाल करना हो तो भारी भरकम भोजन ना करें, यानी कि ज़्यादा तेल या डालडे वाले चीज़ें या ज़्यादा फैट वाली चीज़ें जो होती हैं, भारी भरकम जो भोजन होता है, उनके साथ इसका इस्तेमाल ना करें, नहीं तो इस दवा का असर जो है आपके बॉडी पे बहुत ही कम होता है या फिर होता ही नहीं। इसलिए इस टेबलेट को या तो खाली पेट लें या फिर कुछ हल्के हल्के फुल्के भोजन के साथ अगर आप इस टेबलेट को लेते हैं तो आपको इससे हंड्रेड परसेंट फ़ायदा मिलता है। दोस्तों, मैंने इससे पहले भी वीडियो बनाया है, लोग कहते हैं कि इस टेबलेट से कोई फ़ायदा नहीं मिलता, कुछ असर नहीं दिखाता, तो उनके लिए मैं कहना चाहूँगा कि जब वो लोग भारी भरकम भोजन करके इस टेबलेट को इस्तेमाल करेंगे तो इसका कोई भी रिजल्ट उनके बॉडी पर नहीं आएगा। अगर 100 परसेंट रिजल्ट चाहिए तो हल्के भोजन का इस्तेमाल करें और पेट को खाली भी, खाली पेट भी ले सकते हैं। दोस्तों, इस टेबलेट को लेने के बाद जो है आपके औजार में जो है छः से सात घंटे या पूरी रात जो है तनाव बना रहता है। आप एक बार नहीं, दो से तीन बार भी संभोग कर लेते हैं, लेकिन लेकिन फिर भी आपका औजार ढीला नहीं होता और ना ही आपका औजार बैठता है। इतना ज़बरदस्त ये टेबलेट काम करता है। और दोस्तों, इस टेबलेट को दिन में एक बार ही इस्तेमाल करें, दिन में इसे कई बार इस्तेमाल ना करें और जब संभोग करना हो तभी इसका इस्तेमाल करें आधे घंटे पहले, और इसे रोज़ाना इस्तेमाल भी ना करें। हफ्ते में एक से दो दिन लेते हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं होती। अगर आप इसे रोज़ाना लेते हैं तो ये आपके बॉडी को बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट पहुंचा देता है। साथ ही दोस्तों, आ, ये प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है तो डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। और दोस्तों, इस टेबलेट को जो है दोस्तों इस टेबलेट के साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, क्योंकि ये एलोपैथिक ड्रग है। इसके साइड इफ़ेक्ट निम्न देखने को आप, आपको मिल सकते हैं। इस टेबलेट के लेने के बाद आपको हेडेक हो सकता है या पूरे बॉडी में पेन हो सकता है, बुखार आ सकता है, या फिर आपको धुंधली आपकी दृष्टि हो सकती है, चक्कर आ सकता है, पेट खराब हो सकता है। तो इस तरह के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं, या फिर आपका नाक जाम हो सकता है, सांस की रफ्तार बढ़ सकती है। तो इस तरह के कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो कि सभी को नहीं होता। और साथ ही अगर दोस्तों आ, इन तरह के लोग इसका हरगिज़ इस्तेमाल ना करें, अगर इस्तेमाल करना हो तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही इसका इस्तेमाल करें। जैसे कि जिनको हाई ब्लड प्रेशर की शिकायत है, डायबिटीज़ की शिकायत है, किडनी डिजीज़ है या किसी अदर रोग की दवा चल रही है, तो उन कंडीशन में डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही इस दवा का इस्तेमाल करें। तो ये था दोस्तों Vigora 100 mg tablet के बारे में सब कुछ। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए।